Hello friends, welcome to my YouTube channel. तो हमारे यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। तो आज हम बात करेंगे बिहार simultala awasiye vidyalaya class -6 के mains papers solution के बारे में। 2020 में जो मेंस के एग्ज़ाम का क्वेश्चन पूछा गया था सिमुलतला में क्लास 6 के लिए, तो उसके पेपर सॉल्यूशन के बारे में आज हम लोग बात करेंगे। तो आपसे जितना हो सके तो मैक्सिमम आप शेयर कर दीजिएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, लाइक करें, कमेंट करें और अपने दोस्तों को व्हाट्सएप ग्रुप पर शेयर कर दें। इस वीडियो में आपको तीन सब्जेक्ट का सॉल्यूशन बताऊंगा, एक साइंस, उसके बाद एसएसटी और एक आपका हिंदी। क्योंकि अगर मैं सभी सब्जेक्ट का अगर बताऊं, वीडियो अगर बनाऊंगा तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, ठीक है। तो इसलिए मैं आपका तीन ही सब्जेक्ट के बारे में यहाँ पर बताऊँगा। बाकी आपका जो सब्जेक्ट बच जाएगा वो अगले वाले वीडियो में बना दूंगा। तो वीडियो पर लगातार बने रहिए और वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। तो सबसे पहले हम लोग बढ़ते हैं हिंदी के पोर्शन पर। तो स्लाइड थोड़ा सा चेंज करना पड़ेगा। तो हम लोग सबसे पहले आते हैं हिंदी के पोर्शन पर। हिंदी पर ध्यान दीजिएगा सबसे पहले, ठीक है। तो यहाँ पर आप सबसे पहले ध्यान दीजिएगा, खंड आ हिंदी का पेपर है। पहला क्वेश्चन बोल रहा है कि दुर्गा पूजा किस माह में मनाई जाती है, तो इसका आपका सही आंसर हो जाएगा आश्विन, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, रमज़ान में किस तरह की साधना की जाती है, तो रमज़ान में रोज़ा रखा जाता है, तो आपका सी नंबर हो जाएगा। मिशनरीज ऑफ चैरिटी के संस्थापक संस्थापिका कौन थे, तो ये आपका हिंदी के किताब से पूछा गया क्वेश्चन है, तो मदर टेरेसा। नेक्स्ट, कदम का पेड़ कविता के रचयिता बताइए कौन हो जाएगा, तो सुभद्रा कुमारी चौहान, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। चलिए नेक्स्ट आगे आते हैं, झिंगोला शब्द का मतलब बताना है कि क्या होता है, तो इसका मतलब होता है ढीला ढाला वस्त्र। नेक्स्ट बोल रहा है जूही क्या है, तो जूही एक प्रकार का फूल है। नेक्स्ट, आचार्य चरक किस चिकित्सा पद्धति के ज्ञानी थे, तो आयुर्वेद हो जाएगा। नेक्स्ट बोल रहा है मंजिल का अर्थ क्या होता है, तो मंजिल का अर्थ होता है लक्ष्य। नेक्स्ट, चतुर चित्रकार कविता के कवि कौन है, तो इनका है राम नरेश त्रिपाठी। 10 नंबर पर आते हैं, अंधेर नगरी के अंधेर नगरी एकांकी के रचनाकार कौन है, तो भारतेंदु हरिश्चंद्र है। चलिए नेक्स्ट आगे आते हैं 11 नंबर पर। तो जैसा कि आप 11 नंबर देख सकते हो कि यहाँ पर ये एक पैसेज है, तो पैसेज आप पढ़ लीजिएगा। पहला क्वेश्चन बोल रहा है कि राजा कहाँ फंस गया था, तो राजा आपका फंस गया था आंधी और तूफान में। जब आप पैसेज पढ़िएगा तो आपको समझ में आ जाएगा। नेक्स्ट बोल रहा है राजा ने झोपड़ी में क्या देखा, तो ज़मीन पर बैठकर बच्चों को खाना खाते हुए, ए नंबर, ठीक है, एक नंबर इसका सही आंसर हो जाएगा। 13 नंबर पर आते हैं। 13 नंबर में क्या कह रहा है कि राजा ने बच्चों की माँ से क्या जानना चाहा, तो बच्चों के स्वस्थ रहने का राज, बी नंबर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट बोल रहा माँ ने बच्चों को पहली बात क्या सिखाई, तो इसका आंसर देखिए यह ऊपर है, ऊपर देखिएगा एक सेकंड, यहाँ ऊपर पर आइए, ऊपर में क्या बोल रहा है इसमें कि सी नंबर हो जाएगा, ठीक है, मेहनत पर मेहनत कर अपना कार्य स्वयं करने के लिए। उसके बाद बोल रहा माँ ने बच्चों को तीसरी सीख क्या दी थी, तो ये आपको बताना है। तो जितनी भूख हो उतना ही खाने के लिए, ठीक है। नेक्स्ट आगे आते हैं, चलिए नेक्स्ट आगे क्या बोल रहा है, एक आपका दिया हुआ पद्यांश, वो पद्यांश को आप पढ़िएगा, ये हिंदी के किताब से भी दिया हुआ है। तो इसमें आप क्वेश्चन को आपको जवाब देना है। पहला सोलह नंबर बोल रहा है कि समय बीत जाने पर क्या होता है, तो सम, बताइए समय बीत जाने पर क्या होगा। तो समय बीत बीत जाने पर, एक सेकंड थोड़ा सा टेक्निकल प्रॉब्लम हो गया है, एक सेकंड रुकिएगा थोड़ा सा। तो समय बीत जाने पर क्या मिलता है, तो पछतावा मिलता है। नेक्स्ट आगे आते हैं, कह रहा तुलसी संसार के लोगों को किस तरह रहने की सीख देती है, तो ये आपको बताना है। तो आपका हो जाएगा हिल मिल कर चलने की, सी नंबर। नेक्स्ट बोल रहा है वह कौन सा द्रव्य है जो अपनी कीमत खुद नहीं बताता, हीरा। नेक्स्ट बोल रहा है संसार में किस प्रकार के लोग हैं, तो भांति भांति के लोग हैं। जरूरत से अधिक क्या कहलाता है, तो अति। नेक्स्ट बोल रहा नाटक में निर्देश करने वाले को क्या बोला जाता है, तो निर्देशक। नेक्स्ट अब आगे आते हैं, चलिए बाईस बाईस पर आते हैं, इक्कीस तक हो चुका है, बाईस पर आते हैं हम लोग। कह रहा जो फल का आहार करता है उसे फलाहारी कहते हैं। इनमें से सही रूप में लिखा गया शब्द कौन है, तो कवयित्री। नेक्स्ट, हीरा नीला स्कर्ट पहनकर स्कूल गई, ठीक है, तो वाक्य में नीला क्या है, तो विशेषण है। नेक्स्ट अब आगे आते हैं, तो ये आपका चौबीस, अब आगे पच्चीस नंबर पर आइए। पच्चीस नंबर पर क्या कह रहा है, पच्चीस नंबर में बोल रहा है हाथी की बोली क्या कहलाता, तो एक नंबर हो जाएगा चिघाड़ना। माता के भाई के पिता क्या कहलाते हैं, तो नाना। नदी का बहुवचन नदियाँ हो जाएगा। आयु में बड़ा व्यक्ति के लिए क्या होता है, तो ज्येष्ठ। जिसका भोजन सिर्फ दूध है तो वो दुग्धाहारी कहलाएगा। नेक्स्ट अब आगे आते हैं, करा आर्थिक नीति का ज्ञाता क्या कहलाता है, तो अर्थशास्त्री कहलाएगा। आकाश शब्द का उल्टा पताल हो जाएगा। द्वार का रक्षक द्वारपाल। और गूलर का फूल होना, तो ये आपको मुहावरा बताना है कि गूलर का फूल होना मतलब क्या होता है, तो कमेंट बॉक्स में आप अपना जवाब दीजिए। इसका मतलब होता है फूल खिलना, ठीक है। नेक्स्ट चौंतीस नंबर में बोल रहा है कक्षा शब्द का बहुवचन क्या हो जाएगा, कक्षाएँ। तालाब में वह डूब गया, वाक्य में वह क्या है, तो सर्वनाम है। दोस्त का विलोम बताना है भाई साहब, तो दोस्त का बताइए, दुश्मन हो जाएगा। खेल खेलना मतलब क्या होता है, तो खेल खेलना मतलब होता है परेशान करना, ठीक है। अच्छा एक चीज़ मैं आपसे पूछता हूँ, ये अभी जो आपका एक नंबर पीछे थोड़ा सा बैक हम लोग आते हैं, ये गुलर का फूल होना जो तैंतीस नंबर है, इसका कमेंट बॉक्स में आप अपना जवाब दीजिएगा, इसका मतलब क्या होता है, ठीक है, थोड़ा शक लग रहा है उस पर, ठीक है, तो कमेंट बॉक्स में आप जवाब दीजिएगा। नेक्स्ट आगे, नीम का कड़वा होता है, खाली स्थान आम मीठा होता है, रिक्त स्थान को भरिए। तो यहाँ पर आपका हो जाएगा परंतु, परंतु यहाँ पर फिलअप होगा। नेक्स्ट अब उनचालीस नंबर पर आते हैं। तो उनचालीस नंबर में बोल रहा है गुलाब फूल का रंग लाल है, वाक्य में लाल क्या है, तो लाल विशेषण है। नेक्स्ट बोल रहा पोखरा शब्द का मतलब क्या होता है, तो तालाब होता है। डी नंबर इसका सही आंसर कर लीजिएगा। अब देखिए यहाँ पर इंग्लिश का पोर्शन है, तो इंग्लिश का पोर्शन मैं अगले वाले वीडियो में करवा दूंगा। फिलहाल हम लोग आगे बढ़ते हैं, आपके SCIENCE के पोर्शन पर बढ़ते हैं आगे। तो देखिए यहाँ से SCIENCE का पोर्शन स्टार्ट हो चुका है। चलिए, तो कह रहा है इसमें एवरेस्ट की ऊंचाई बताइए कितना है, तो आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस। देखिए कभी-कभी एग्जाम में आठ हज़ार अड़तालीस मीटर नहीं देकर आठ हज़ार आठ हज़ार आठ सौ पचास भी रह सकता है, ठीक है, मीटर में, ठीक है, ध्यान में रखिएगा, ठीक है, तो इसको भी आपको ध्यान में रखना है। चलिए नेक्स्ट आगे आते हैं। किस खेल में कक्षा के सभी बच्चे भाग ले सकते हैं, तो खो खो, ठीक है, किसमें हो जाएगा, तो खो खो। किसने मलेरिया बीमारी के इलाज की खोज किया, तो मलेरिया की खोज किसने किया बताइए, रोनाल्ड रॉस। नेक्स्ट बोल रहा है निम्नलिखित में से कौन पारदर्शी है, तो कांच पारदर्शी है। बिहार में धान की खेती सबसे ज़्यादा कहाँ होती है, तो रोहतास में। नेक्स्ट आगे आते हैं। नेक्स्ट बोल रहा है इसमें कि खाकरा और दाल किस राज्य की विशेषता है, तो गुजरात। नेक्स्ट कह रहा है बिहार में अभयारण्य कहाँ है, तो बताइए बिहार में कहाँ अभयारण्य, भागलपुर में, ठीक है। अब अट्ठासी नंबर पर आते हैं। आप भी अपना कमेंट बॉक्स में आप भी अपना प्रतिक्रिया लिख सकते हो, ठीक है, कि आपके हिसाब से कौन सा सही उत्तर हो सकता है, तो आप भी कमेंट करिए। तो अट्ठासी नंबर पर आते हैं। अट्ठासी नंबर में कह रहा है इसमें कि मखाना की खेती होती है, तो मखाना की खेती जो होता है तो ये आपका किस में हो जाएगा, मखाना की खेती, तो ये जलीय हो जाएगा। नेक्स्ट बोल रहा है बिश्नोई का अर्थ क्या होता है, तो ट्वेंटी नाइन, ठीक है। नेक्स्ट बोल रहा है ब्रेल लिपि में स्लेट पर कितने बिंदुओं को उभार कर लिखा लिखा जाता है, तो छह। नेक्स्ट बोल रहा है ताप और प्रकाश ऊर्जा का स्रोत कौन है, तो सूर्य। नेक्स्ट नेक्स्ट बोल रहा है गतका मत गतका क्या है, तो मार्शल आर्ट है। कपास के बीज का बिखराव किसके द्वारा होता है, हवा के द्वारा। तंबाकू सेवन करने से कौन सा बीमारी होता है, तो मुंह का कैंसर। प्राचीन काल में कौन चीनी यात्री नालंदा विश्वविद्यालय में पढ़ने एवं पढ़ाने आया था, तो हुएन सांग।
नेक्स्ट कह रहा है आगे, नेक्स्ट आइए, निम्नलिखित में कौन जलीय पौधा नहीं है? तो जलीय पौधा गुलाब नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट बोल रहा है जल मंदिर बिहार में कहाँ है? तो पावापुरी में है। मलेरिया बीमारी का वाहक कौन है? तो मलेरिया बीमारी का वाहक आपका हो जाएगा मच्छर, ठीक है। नेक्स्ट बोल रहा है लंबी अवधि तक खाद्य पदार्थ रखना हो तो क्या करना चाहिए? तो पानी का अंश निकाल देना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट, प्राचीन मगध की राजधानी कहाँ हो जाएगा? गिरिब्रज। अगर गिरिब्रज ऑप्शन में नहीं रहेगा तो राजगीर को भी आपको टिकअप करना है, ठीक है। तो चलिए अब 101 में आ जाते हैं। विटामिन सी प्रचुर मात्रा में निम्न में से किसमें पाया जाता है? तो पहला ऑप्शन ही हो जाएगा, ठीक है, पहला ऑप्शन को करिएगा पहला। नेक्स्ट बोल रहा है खरीफ फसल किस मौसम में लगाई जाती है? तो बरसात के समय में। बेटी और वृक्ष दोनों का संरक्षण किस गांव की परंपरा है? तो धरहरा। नेक्स्ट बोल रहा है यक्षमा बीमारी होती है तो जीवाणु के द्वारा होता है। नेक्स्ट अब आगे आते हैं 105 नंबर से, गुलाबी सिर वाला बत्तख क्या हो गया है? तो जंगलों से लगभग खत्म हो गया है। नेक्स्ट बोल रहा है किसने तेंजिंग नोर्गे के साथ हिमालय पर्वत श्रृंखला के शिखर पर झंडा फहराया? तो सर एडमंड हो जाएगा, एडमंड हिले एडमंड, ठीक है। नेचुरल हिस्ट्री म्यूजियम कहाँ है? तो दार्जिलिंग में है। डेंगू बीमारी किससे होता है? तो डेंगू होता है एडिस मच्छर से। नेक्स्ट आइए 109, कैक्टस पौधा क्या है? तो कैक्टस पौधा आपका मरुभूमि वाला पौधा है। जैव उर्वरक का उदाहरण कौन है? तो जैव उर्वरक आपका गोबर हो जाएगा। चंद्रयान टू को सफल बनाने वाली दो महिलाएं कौन कौन है? तो मुथैया विनीता और रितु करिघा करिधाल। नेक्स्ट बोल रहा नाथ, नाथुला का रास्ता प्राचीन काल में किस नाम से जाना जाता था? तो सिल्क मार्ग से। 112 तक हो गया है। अब हम लोग 113 में आते हैं, 113 पर, ठीक है। तो 113 नंबर, विश्व पर्यावरण दिवस 5 जून को मनाया जाता है। नालंदा विश्वविद्यालय में धर्मगंज किसे कहा जाता है? तो पुस्तकालय को। सौर कुकर में खाना कैसे पकता है? तो सूर्य के प्रकाश से। नेक्स्ट बोल रहा है उलू उलू ध्वनि के साथ शंख ध्वनि कहाँ की प्रथा है? तो ये कहाँ का प्रथा हो जाएगा? तो ये बंगाल का हो जाएगा, ठीक है। तो बंगाल पर टिक करिएगा, ठीक है। तो इसे आप ध्यान में रखिएगा। अच्छा 110 116 नंबर को आप कमेंट बॉक्स में आप जवाब दीजिएगा, थोड़ा सा खो इसे खोजिएगा, ठीक है। मुझे नाथुला और बंगाल में शक लग रहा है, ठीक है। तो ऐसे ज़्यादातर शक बंगाली पर है। नेक्स्ट बंगाली होगा इसका आंसर। नेक्स्ट बोल रहा सौर पट्टिका, ठीक है। तो सौर पट्टिका का स्रोत कौन है? तो सौर ऊर्जा। नेक्स्ट बोल रहा रबी फसल का उदाहरण बताइए कौन हो जाएगा? तो पहला नंबर ही हो जाएगा रबी फसल का। नेक्स्ट बोल रहा विक्रमशिला कहाँ है? तो विक्रमशिला आपका हो जाएगा भागलपुर, ठीक है।
सरसों का बीज से क्या प्राप्त होता है? तो तेल प्राप्त होता है। तो ये आपका साइंस का क्वेश्चन था जो आपका समाप्त हो गया है। तो चलिए अब आगे आते हैं सामाजिक विज्ञान एसएसटी के पोर्शन में, ठीक है। तो क्या बोल रहा है इसमें, बिहार में रज्जू मार्ग कहाँ है? तो बताइए कमेंट बॉक्स में बिहार में रज्जू मार्ग कहाँ है? तो ये आपका हो जाएगा राजगीर। नेक्स्ट बोल रहा है संचार का सबसे लोकप्रिय साधन कौन है? तो मोबाइल फ़ोन हो जाएगा। बिहार का कौन सा क्षेत्र बाढ़ग्रस्त है? तो उत्तरी बिहार। नेक्स्ट, निम्नलिखित में कौन उद्योग कृषि पर आधारित नहीं है? तो नहीं है तो सीमेंट उद्योग हो जाएगा। नेक्स्ट बोल रहा है निम्नलिखित में कौन प्राकृतिक आपदा है? तो प्राकृतिक आपदा इसमें कौन है? तो भूकंप। एक सौ छब्बीस छब्बीस से आइए एक सौ छब्बीस में सुनामी का प्रमुख कारण क्या है? तो समुद्र में भूकंप आना। एक सौ सत्ताईस पर आइए, एक सौ सत्ताईस नंबर में बोल रहा है यूरेनियम का प्रमुख उत्पादक कौन है? तो जादूगोड़ा। भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन है? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। देश के बांधों को किसने भारत का मंदिर कहा? तो पंडित नेहरू। नेक्स्ट बोल रहा है वैशाली किस राज्य में अवस्थित है? तो वैशाली आपका हो जाएगा बिहार में। नेक्स्ट बोल रहा है निम्न में कौन मानव जनित आपदा है? तो सभी हैं इनमें से, सांप्रदायिक दंगे, आतंकवाद, महामारी सभी है इसमें, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आगे आते हैं, नदियों में बाढ़ का मुख्य कारण क्या है? तो देखिए ऐसे तो सभी होना चाहिए, ए बी सी सब होना चाहिए, ठीक है। ठीक है, तो पानी की अधिकता भी, वर्षा की अधिकता, नदी में गाद जमा होना, ये सभी हो सकता है। नेक्स्ट बोल रहा है भारत के किस स्थान पर पहला परमाणु ऊर्जा केंद्र स्थापित किया गया था? तो तारापुर, ठीक है, महाराष्ट्र। नेक्स्ट बोल रहा है निम्न में कौन सा जानवर केवल भारत में पाया जाता है? तो घड़ियाल। नेक्स्ट कह रहा है बिहार की पहली रेल लाइन निम्न में से कौन सी थी? तो ईस्ट इंडिया रेलवे। नेक्स्ट कह रहा है कि भारत में कहाँ महिलाओं के लिए आरक्षण का प्रावधान है? तो बताइए आरक्षण का प्रावधान कहाँ है? तो आपका हो जाएगा पंचायती राज व्यवस्था में। नेक्स्ट अब आगे आते हैं, निम्नलिखित में से खरीफ फसल आपको बताना है कि खरीफ फसल कौन सा है। तो खरीफ फसल कौन हो जाएगा? चावल। नेक्स्ट, संजय गांधी जैविक उद्यान पटना में है। एक सौ अड़तीस, अब एक सौ उनचालीस पर आते हैं। देखिए एक सौ उनचालीस नंबर क्या कह रहा है, गांधी जयंती कब मनाया जाता है? दो अक्टूबर। कृषि सुखाड़ होता है तो कैसे होता है? तो देखिए मिट्टी में नमी नमी के अभाव के कारण कृषि सुखाड़ आ जाता है। नेक्स्ट बोल रहा है भारत में कुल कितने राज्य हैं? तो अट्ठाईस है और आठ जो आपका है वो केंद्र शासित प्रदेश है। चलिए नेक्स्ट आगे आते हैं। एक सौ बयालीस नंबर, गुरु गोविंद सिंह का जन्म स्थल कौन सा है? तो वो बताना है। तो ये आपका हो जाएगा पटना सिटी। बिहार के पहले मुख्यमंत्री कौन है? तो डॉक्टर श्री कृष्ण सिंह। प्रत्येक वर्ष किस तिथि को बिहार दिवस मनाया जाता है? तो बाईस मार्च। नेक्स्ट कह रहा है बिहार में कुल कितने जिले हैं? तो अड़तीस जिला है।
चलिए नेक्स्ट आते हैं, बिहार का राजकीय पक्षी बताना है कि राजकीय पक्षी कौन है, तो गौरैया हो जाएगा। नेक्स्ट, गर्मी से प्राप्त ऊर्जा को क्या कहा जाता है? तो सौर ऊर्जा। विश्व में सबसे लंबा जानवर कौन है? तो जिराफ हो जाएगा। नेक्स्ट बोल रहा है भारत में मतदाता होने की न्यूनतम आयु कितना है? तो अठारह वर्ष, ठीक है, अठारह वर्ष हो जाएगा। नेक्स्ट बोल रहा है ग्राम कचहरी का प्रधान कौन होता है? और ये आपका सबसे लास्ट क्वेश्चन एक सौ पचास नंबर। तो कमेंट बॉक्स में आप अपना प्रतिक्रिया बताइए कि कौन हो जाएगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा सरपंच, ठीक है। तो मैं यहाँ पर तीन सब्जेक्ट कवर करवा चुका हूँ, ठीक है, साइंस, एसएसटी और हिंदी। बाकी आपका मैथ, इंग्लिश और रीजनिंग का मैं अगले वाले वीडियो में सॉल्यूशन करवा दूंगा, ठीक है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें, लाइक करें, कमेंट करें और अपने दोस्तों को व्हाट्सएप ग्रुप पर शेयर कर दे कर देंगे, ठीक है। जितना हो सके तो मैक्सिमम शेयर कर दीजिएगा, क्योंकि आपको सिमुलतला के मेंस का जितना भी पेपर सॉल्यूशन है दो हज़ार बीस, दो हज़ार उन्नीस, दो हज़ार अट्ठारह, सत्रह सभी का सॉल्यूशन इस वीडियो इस चैनल पर आपको देखने को मिलेगा। तो चैनल को ज़रूर आप सब्सक्राइब कर दीजिएगा, ठीक है। और वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ज़रूर आप देखिएगा इसे, ठीक है। ये देखिए एक चीज़ मैं आपको आप बताता हूँ, बहुत सारे प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन आपको एग्जाम में डायरेक्ट देखने को मिलते होंगे, ठीक है। जैसा कि आपने पीटी में भी देखा होगा, पीटी में बहुत सारा क्वेश्चन प्रीवियस ईयर का भी पूछा हुआ है, ठीक है। तो प्रीवियस ईयर का आप सॉल्यूशन ज़रूर करके जाइएगा, ठीक है। तो तब तक हम लोग वीडियो यहीं तक रहने देते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।